तो नूह के जिला उपायुक्त प्रशांत पवार, एसपी नरेंद्र सिंह बिजारनिया की अध्यक्षता में शांति वार्ता की बैठक संपन्न हो गई है, जिसमें शहर के लोगों को आश्वस्त किया गया है कि हिंसा को नहीं बढ़ने देंगे। तो वहीं लोगों ने भी शांति व्यवस्था बनाए रखने में पूरा सहयोग देने की बात कही है। एसपी ने आरोपियों की पहचान करने में भी मदद मांगी है। शांति कमेटी के सदस्यों से बताया जा रहा है कि अब तक इस मामले में 16 एफआईआर दर्ज हुए हैं, लगभग 60 लोगों के घायल होने की सूचना भी है। तो एक तरफ जहां नूह मेवात में हिंसा की आग लगी थी, जिसके बाद अब कहीं ना कहीं प्रदेश भर में सुरक्षा बलों की तैनाती कर दी गई। शांति समिति की बैठक हुई है, जिसमें शांति समिति से मदद की अपील प्रशासन ने करी है। प्रशासन ने सीधे तौर पर कहा है कि आरोपियों की पहचान में मदद करिए, शांति व्यवस्था बहाल करने में मदद करिए। तमाम आम लोगों ने भी प्रशासन से वादा किया है कि इस हिंसा को अब और भड़कने नहीं देंगे। प्रशासन ने अपील की है कि किसी भी अफवाह पर आप ध्यान न दें, क्योंकि अमूमन ऐसा होता है कि अफवाह की वजह से हिंसा जो है वो भड़कती चली जाती है। और नूह में भी कहीं ना कहीं यही देखने को मिला, जो दो समुदाय, गृह मंत्री के बयानों को अगर माने तो जो दो समुदाय के लोग एक साथ शांतिपूर्वक रह रहे थे, इन दो समुदायों में अचानक ही भयंकर हिंसा भड़क उठती है। दोनों तरफ से जबरदस्त तरीके से हंगामा होता है। आप समझिए कि उस हंगामे का नतीजा यह है कि आज पूरे हरियाणा प्रदेश में धारा 144 लागू करके रखी गई है। तमाम जगहों पर पुलिस प्रशासन अलर्ट नजर आ रही है। प्रदेश भर में सुरक्षा बलों की तैनाती करी गई है। तमाम तरह के जरूरी दिशा निर्देश दिए गए हैं। इसके साथ ही शांति व्यवस्था बनाए रखने की अपील करी जा रही है। प्रशासन लगातार तमाम शांति समिति के लोगों के साथ बैठकें कर रही है। किसी तरीके से व्यवस्था को अंडर कंट्रोल किया जाए, इसकी ओर प्रशासन लगातार मेहनत करते हुए दिख रही है। शांति समिति भी प्रशासन को शांति समिति भी प्रशासन को इस बात को लेकर वादा करते हुए दिख रही है कि हम किसी भी कीमत पर अब हिंसा को भड़कने नहीं देंगे। हर जरूरी जो कदम होगा वो उठाने में हम प्रशासन की पूरी तरीके से मदद करेंगे। प्रशासन भी सिचुएशन को कंट्रोल करते हुए तमाम सड़कों पर फ्लैग मार्च करते हुए दिख रही है, रैली करते हुए दिख रही है। प्रशासन के तमाम जो व्हीकल्स हैं वो इसी तरीके से रैली निकालते हुए देखे जा सकते हैं, ताकि किसी भी अनवांटेड सिचुएशन से निपटा जा सके। प्रदेश भर में सुरक्षा बलों की तैनाती की गई है। किसी भी अनवांटेड सिचुएशन के लिए प्रशासन पूरी तरीके से तैयार है। गृह मंत्री अनिल विज की तरफ से बयान आया है कि जो भी दोषी होंगे उन्हें किसी भी कीमत पर बख्शा नहीं जाएगा, दोषियों को कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी। सूचना है।